Hello everyone, welcome to my YouTube channel Shiksha lesson. आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी क्लास टेन की बुक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट का चैप्टर नंबर सिक्स, जो है the making of a scientist, मतलब एक वैज्ञानिक बनने की कहानी है इसमें, जो कि किसके बारे में है? रिचर्ड ई ब्राइट के बारे में। ये एक वैज्ञानिक हैं, तो इनके बारे में इस कहानी में क्या कहानी है या कैसे ये वैज्ञानिक बने, जो भी इनके बारे में जो स्टोरी है उसको देखते हैं आगे। At the age of 22, a former Scout of the Year excited the scientific world with a new theory on how cells works. ये क्या कहना चाह रहा है? At the age of 22, यानी 22 साल की उम्र में, a former scout of the year, former का मतलब होता है पूर्व, स्काउट ऑफ द ईयर मतलब ये जो हमारे स्काउटिंग वगैरह की जो स्कूल है उनमें कॉलेजेस में होते हैं, एनसीसी स्काउटिंग इस तरीके से, तो उसको किसका पुरस्कार मिला हुआ था? स्काउट ऑफ द ईयर, यानी पूरे साल का सबसे बेस्ट स्काउट का अवार्ड भी मिला हुआ था। Excited the scientific world with a new theory on how cell works, cells work, मतलब एक्साइटेड यानी उत्सुक किया, द साइंटिफिक वर्ल्ड विज्ञान की दुनिया को, विद ए न्यू थ्योरी एक नई थ्योरी देकर उसने एक्साइटेड किया, on how cell work, cells work, कि कैसे जो कोशिकाएँ होती हैं वो काम करती हैं। तो ये इम्पोर्टेंट है कि उसको जो रिचर्ड ई ब्राइट थे उनको क्या उपाधि मिली हुई थी, स्काउट ऑफ द ईयर। वो कितने साल के थे जब उन्होंने ये खोज की थी? बाईस साल के थे। और उन्होंने कौन सी खोज की थी? हाउ सेल्स वर्क, यानी कोशिकाएं कैसे काम करती हैं। तो ये तो पूरी लाइन ही इंपॉर्टेंट है। Richard H Ebright and his college roommate explained the theory in an article in the Proceedings of the National Academy of Science. Richard H. Ebright and his college roommate, और उनके जो कॉलेज था उसका जो उनके साथ रूममेट, रूममेट होगा कमरे में रहने वाला व्यक्ति, एक्सप्लेन, उन्होंने एक्सप्लेन किया the theory in an article, इस थ्योरी को एक आर्टिकल में, in the proceeding of the National Academy of Science. और ये कहाँ पे छपी थी? नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस में। तो रिचर्ड एच ई जो इब्राइट थे और उनके जो कॉलेज के जो दोस्त थे उन्होंने एक्सप्लेन की थी जो ये थ्योरी कि हाउ सेल्स वर्क, ये कहाँ पर छपी थी? नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस की जो पत्रिका होती है उसमें छपी थी। याद रखना, national academy of science.
It was the first time this important scientific journal had ever published the work of college students. It was the first time, यह पहली बार था, दिस इम्पोर्टेंट साइंटिफिक जर्नल, यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण विज्ञान वैज्ञानिक पत्रिका थी, जर्नल यानी पत्रिका, साइंटिफिक यानी विज्ञान, तो वैज्ञानिक पत्रिका थी, हैड एवर पब्लिश्ड, जिसने कभी भी प्रकाशित की थी, the work of college students, मतलब इससे पहले कभी भी जो साइंटिफिक जर्नल था, जो पत्रिका थी, इसने कभी भी कॉलेज के जो स्टूडेंट्स होती थी उनका कोई भी काम प्रकाशित नहीं किया था। In sports that would be like making the big league at the age of fifteen, तो जैसे खेलों में क्या होता है, इन स्पोर्ट्स यानी जैसे खेलों में, that would be like making a big league, जैसे कि किसी ने एक बहुत बड़ी पारी खेल ली हो, at the age of fifteen, पंद्रह साल की उम्र में, and hitting a home run. Home run baseball में होता है, जो कि ज़्यादातर जैसे ये जापान वगैरह होते हैं, जापान है और कोरिया वगैरह है, उनमें सबसे ज़्यादा खेला जाता है बेसबॉल। तो हिटिंग ए होम रन, उसमें एक टर्म होती है जैसे हमारे क्रिकेट में होता है सिक्स और फोर, उसी तरीके से जो बेसबॉल होता है उसमें होम रन का होता है। तो इसमें ये कहना चाह रहा है कि जैसे कोई भी खेल हो उसमें उसने बहुत, किसी ने पहली बार बहुत बड़ी पारी खेल ली हो पंद्रह साल की उम्र में, या फिर ये कैसा है जैसे कि फर्स्ट टाइम किसी ने अपने बल्ले से होम रन मार दिया हो। For Richard Ebright it was the first in a long string of achievements in science. तो जो रिचर्ड ईब्राइट है उनके लिए ये क्या था, पहली स्ट्रिंग होता है लड़ी, तो स्ट्रिंग ऑफ अचीवमेंट, तो उनकी जो जितनी भी अचीवमेंट थी, उपलब्धियां थी, उनकी लड़ी में इन साइंस, विज्ञान में और अदर फील्ड्स और अन्य क्षेत्रों में भी। And it all started with butterflies, और ये सब कहाँ से, किससे शुरू हुआ, बटरफ्लाइज से। मतलब सबसे पहले उन्होंने किसी भी चीज़ पर जो भी उनका इंटरेस्ट था, तो सबसे पहला इंटरेस्ट उन्होंने किस पर रखा, बटरफ्लाइज पर, यानी तितलियों पर। And only an only child, Ebright grew up north of Reading, Pennsylvania. An only child यानी वो एक अकेले बच्चे थे, यानी उनके उनके और कोई भाई बहन नहीं था, वो अकेले बच्चे थे। Ebright grew up north of Reading, जो जो ईब्राइट कैसे बड़े हुए थे, पढ़ते हुए कहाँ, पेनिसिल्वेनिया में। कहाँ पढ़ाई करते थे, पेनिसिल्वेनिया में। There wasn't much I could do there, वहाँ पर कुछ भी नहीं था कि मैं वहाँ कुछ भी ऐसा कुछ भी कर सकूँ। उन्होंने क्या कहा कि वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था, I could do there, कि मैं वहाँ क्या करूँ। He said, उन्होंने कहा, I certainly couldn't play football और baseball with a team of one. उन्होंने कहा कि जब, क्योंकि वो अकेले बच्चे थे तो उनके साथ खेलने के लिए भी कोई नहीं था, और वो कहते हैं कि I certainly couldn't play football, मतलब मैंने कभी भी फुटबॉल नहीं खेला था और बेसबॉल नहीं खेला था, with a team of one. क्यों, with a team of one यानी एक अकेले लड़के की या अकेले बच्चे की टीम के साथ वो कैसे खेलेगा, यानी वो अकेले थे।
उनके साथ कोई भी दूसरा भाई बहन खेलने के लिए नहीं था, तो इसलिए उन्होंने कभी भी फुटबॉल नहीं खेला, कभी भी बेसबॉल नहीं खेला, क्योंकि बेसबॉल में भी दूसरा व्यक्ति बॉल फेंकने के लिए चाहिए। But there was one thing I could do, collect things. लेकिन वहाँ पर एक चीज़ थी, मैंने क्या करना शुरू किया, कलेक्ट थिंग्स, चीज़ों को इकट्ठा करना शुरू किया। So he did and did he ever. एक बार जो उन्होंने शुरू किया, सो ही डिड यानी एक बार शुरू किया उन्होंने ऐसा करना, एंड did he ever, फिर उन्होंने हमेशा यही काम किया। मतलब वो अकेले रहते थे तो बचपन से ही उन्हें ये आदत हो गई कि चीज़ें इकट्ठा करने की, तो फिर वो हम बड़े होकर भी यही काम करते रहे, क्या चीज़ें इकट्ठा करना। Beginning in kindergarten, Ebright collect butterflies with the same determination that has marked all his activities. तो ये कहना चाह रहा है कि बिगिनिंग और इन किंडरगार्टन, इसकी शुरुआत उन्होंने कहाँ से की थी? किंडरगार्टन क्या होता है? जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनका स्कूल होता है, उसको किंडरगार्टन बोलते हैं। तो बिगिनिंग इन किंडरगार्टन, इसकी शुरुआत उन्होंने कहाँ से की? बचपन के स्कूल से। Ebright collected butterflies with the same determination that has marked all his activities. तो ईब्राइट ने सबसे पहले क्या इकट्ठी की? तितलियाँ, with the same determination. Determination क्या क्या होता है? दृढ़ निश्चय के साथ। जैसा उन्होंने शुरुआत शुरुआत जैसे चीज़ें इकट्ठा करने से की थी, तो आज भी उसी तरीके से उसी दृढ़ निश्चय के साथ वो तितलियाँ इकट्ठा कर रहे थे। That has marked all his activities. और ये क्या है? एक मार्क था उनकी सारी एक्टिविटीज़ का। He also collected rocks, fossils and coins. और वो क्या और क्या क्या इकट्ठा करते थे? रॉक्स, चट्टानें, फॉसिल्स यानी जैसे कोई भी पुरानी चीज़ है उसका कहीं जैसे ये नहीं होते कि हम कहीं भी खोदते हैं, कहीं लंबी खुदाई होती है तो वहाँ पर हमको पुराने गड़े हुए किसी के मुर्दों की हड्डियाँ, जानवरों की हड्डियाँ, ये जो पुराने गड़ी हुई चीज़ें मिलती हैं तो वो फॉसिल्स होते हैं। एंड कॉइन्स और सिक्के। He became an eager astronomer. Eager का मतलब होता है उत्सुक। तो वो एक क्या बन गए थे? ऐसे एक उत्सुक एस्ट्रो एस्ट्रोनॉमर बन गए थे, यानी खगोलविद, जो अपने नक्षत्रों की एजुकेशन करते हैं, जैसे सूरज, चाँद, बड़े बड़े अलग अलग ग्रह, तो इनकी जो पढ़ाई करते हैं वो क्या होते हैं? एस्ट्रोनॉमर होते हैं। तो वो एक उत्सुक एस्ट्रोनॉमर बन गए थे। Too sometimes star gazing all night. और वह क्या करते थे? कभी कभी तो वह पूरी रात स्टार गेजिंग यानी तारों को लगातार देखते ही रहते थे। तो वो क्या बन गए थे? एक तो एस्ट्रोनॉमर थे, एक उत्सुक एस्ट्रोनॉमर थे, और वो रॉक्स, फॉसिल्स और कॉइन्स भी इकट्ठे करते थे। और ये सब वह कब से कर रहे थे? जब वह बहुत ही छोटे से थे, किंडरगार्टन से। और वो कभी कभी तो क्या करते थे, पूरी रात तारों को ही घूरते रहते थे।
From the first he had a driving curiosity along with a bright mind. From the first, सबसे पहले मतलब शुरू से ही, he had a driving curiosity, उनके अंदर एक बहुत ही एक ऐसी इच्छा थी, एक जाग जैसे उत्सुकता होती है ना कि किस कुछ भी जानने की उत्सुकता, तो एक ऐसी उत्सुकता थी उनके अंदर। Along with a bright mind, एक बहुत ही ब्राइट माइंड का मतलब होता है बहुत ही इंटेलिजेंट या बहुत ही होशियार बच्चा, तो ये उसके उनके अंदर कहाँ से थी? फ्रॉम द फर्स्ट, शुरुआत से ही थी। किसी भी चीज़ को जानने की इच्छा उनके अंदर, एक बहुत ही ब्राइट माइंड भी था वो, क्योंकि बहुत होशियार थे, और ये सारी चीज़ें उनके अंदर शुरुआत से ही थी। He also had a mother who encouraged his interest in learning. He also had a mother, उनकी एक माँ भी थी, तो माँ होती है, तो उनकी जो माँ थी हु एनकरेज्ड, जो कि उनको प्रोत्साहित करती थी, एनकरेज यानी प्रोत्साहित करती थी, हिज इंटरेस्ट, उनके इंटरेस्ट को, उनकी इच्छा को कि वो क्या पढ़ना चाहता है, क्या देखना चाहता है, तो वो सारी चीज़ें उन्होंने देख ली थी। हिज इंटरेस्ट इन लर्निंग, कहाँ लर्न करने की जो इंटरेस्ट था उनका, कुछ भी सीखने की जो लर्निंग यानी होता है सीखना, तो कुछ भी सीखने का जो इंटरेस्ट था उनका, इसको वो एनकरेज करती थी, प्रोत्साहित करती थी। She took him on trips, वो उनको घुमाने भी ले जाती थी यात्रा पर, ट्रिप यानी घुमान यात्रा। बॉट हिम टेलीस्कोप्स, और उन्होंने उसके लिए क्या ला के दिया था? टेलीस्कोप। टेलीस्कोप क्या होता है? दूरबीन, जो हम यहाँ धरती से रह के दूसरे दूर ग्रहों को भी देख लेते हैं, टेलीस्कोप। माइक्रोस्कोप, सूक्ष्मदर्शी, जिनसे हम छोटे से छोटे कीड़े, वायरस, बैक्टीरिया वगैरह देखते हैं। कैमराज, कैमरे, और माउंट माउंटिंग मटेरियल्स, और भी बहुत सारे सामान, एंड अदर इक्विपमेंट, और other equipment, and help him in many other ways, और भी बहुत सारे ऐसे सामान थे। इक्विपमेंट का मतलब होता है सामान, जो कि उनको मदद करते थे मैनी अदर वेज, और भी कई काम करने में उनकी मदद करते थे। I was his only companion until he started school, his mother said. उसकी माँ ने कहा कि मैं एकमात्र उसकी कंपेनियन थी, कंपेनियन यानी साथी, तो एकमात्र मैं उनकी साथी थी अंटिल ही स्टार्टेड स्कूल, जब तक उसने स्कूल शुरू नहीं किया था। मतलब वो अकेले बच्चे थे तो ना कोई साथ खेलने वाला ना कुछ भी, तो वो हमेशा अपनी माँ के साथ ही सब कुछ खेलना पढ़ना, कुछ भी इच्छा है कुछ भी जो भी, तो अपनी माँ के साथ ही करते थे। लेकिन ये सब कब तक रहा? जब तक वो स्कूल नहीं गए, और स्कूल जाने पे तो भाई फ्रेंड्स बनते ही हैं। After that I would bring home friends for him, उसके बाद मैं क्या करती थी, उसके जो दोस्त होते थे उनको भी घर पे बुला लिया करती थी। But at night we just did things together, लेकिन रात में हम सब क्या करते थे, मैं सब मतलब दोनों माँ बेटे, हम जो भी रात में जो चीज़ें होती उनको हम एक साथ ही करते थे, मतलब कोई फ्रेंड्स नहीं, कोई नहीं, सिर्फ हम दोनों। Richie was my whole life after his father died. तो ये इम्पोर्टेंट है कि भाई उसकी माँ उनको क्या बोलती थी, Richie. Richie was my whole life, Richie जो है वो मेरी पूरी ज़िंदगी है। आफ्टर हिज फादर डेड, उसके पिता की मौत होने के बाद रिची ही उनके लिए सब कुछ है। When Richie was in third grade, उनके जो पिता की मौत कब हो गई थी? जब वो तीसरी कक्षा में पढ़ते थे। She did she and her son spent almost she and her son spent almost every evening at the dining room table. वह और उसका बेटा, स्पेंट यानी बिताना, बिताते थे ऑलमोस्ट एवरी इवनिंग, लगभग हर शाम, at the dining room table, मतलब हर शाम वो एक साथ ही लगभग डाइनिंग टेबल होती है जिस पे हम खाना खाते हैं, वो टेबल होती है, उस पर शाम को ऑलमोस्ट वो और उसके बेटे समय बिताते इवनिंग की जो डाइनिंग टेबल होती है उस पर। If he didn't have things to do, यदि उसके पास कुछ भी काम करने के लिए नहीं होता था, I found work for him, मैं उसके लिए काम ढूंढती थी। Not physical work, सिर्फ शारीरिक काम ही नहीं, बट लर्निंग थिंग्स, बल्कि चीज़ों को लर्न करने का भी है, चीज़ों को सीख देखने का भी, उनको लर्न करने का, उनके बारे में जानने का भी। His mother said, उसकी मदर ने कहा। I like it, he wanted to learn, मुझे यह पसंद था कि उसको लर्न करना अच्छा लगता था। And learn he did, he earn top grades in school, और वह जो कुछ भी लर्न करता था उससे उसने क्या किया, उसने ग्रहण किया, अर्न यानी ग्रहण करना, टॉप ग्रेड्स, बहुत ही अच्छे ग्रेड्स स्कूल में। On every things he was just like every other kid, his mother, और दूसरी चीज़ों में भी वह बिल्कुल कैसा था, जैसे दूसरे बच्चे होते हैं उसी प्रकार से था, उसकी माँ ने कहा। By the times he was in second grade, समय के साथ वह कहाँ आ गया, दूसरी कक्षा में आ गया। Albert had collected all twenty five species of butterflies found around his home town. अब एल्बर्ट ने क्या किया था, सारी कलेक्ट कर ली थी पच्चीस प्रकार की प्रजाति की जो बटरफ्लाइज होती हैं उन बाय the time, तो समय के साथ साथ उन्होंने क्या किया था कि जो पच्चीस प्रकार की जो प्रजाति होती हैं बटरफ्लाइज की, जो कि उनके होम टाउन यानी जहाँ वो रहते थे उनके आसपास जितनी भी पच्चीस प्रकार की प्रजाति थी उनको उन्होंने कलेक्ट कर लिया था। तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि भाई कितनी प्रकार की प्रजाति को उन्होंने कलेक्ट किया था, ट्वेंटी फाइव टाइप्स की स्पीसीज यानी प्रजाति, और होम टाउन यानी जहाँ वो रहते थे, कलेक्ट यानी इकट्ठे करना। तो ये इसमें जो है ये इसमें सारा चार्ट दिया हुआ है, देख लेना आप।
That probably would have been the end of my butterfly collecting, यानी प्रोबेबली यानी संभवतः लगभग, यह क्या है end of my butterfly collecting कि लगभग 25 प्रकार की जो प्रजाति थी वो मैंने इकट्ठी कर ली थी और शायद यह अंत ही था मेरा, जो लास्ट था बटरफ्लाई के कलेक्शन का। He said, उसने कहा, but then my mother go got me a children children's book called the travels of monarch X. लेकिन उसके बाद जो मेरी माँ थी वह मेरे लिए बच्चों की एक किताब लेके आई जिसका नाम क्या था, the travels of monarch X. Monarch क्या होता है, एक प्रकार की तितली होती है उसका, तो उसका पूरा जो लाइफ का ट्रेवल क्या हो, कैसा होता है, क्या होता है उसके बारे में। That book which told how monarch butterflies migrate to Central America. तो उस बुक में क्या था कि किस प्रकार से जो मोनार्क बटरफ्लाई होती है वो माइग्रेट यानी जाती है एक जगह से दूसरी जगह, जैसे उड़ती उड़ती चिड़ियाएँ जाती है, जैसे हमारे यहाँ साइबेरियन क्रेन वगैरह आते हैं, दूसरे देशों की चिड़ियाएँ भी आती हैं। उसी तरीके से इसमें था कि जो मोनार्क तितली होती है वो सेंट्रल अमेरिका में कैसे जाती है। Open the world of science to eager young collector. अब इस चीज, इस किताब ने क्या है कि मेरे जो बच्चा था उसके जो विज्ञान का जो दुनिया थी उसकी इच्छा या उत्सुकता जगा दी किसके अंदर, एक यंग कलेक्टर यानी एक छोटे से उस कलेक्टर के अंदर, यानी जो तितलियां इकट्ठी करता था। अब देख लेते हैं कुछ हार्ड वर्ड्स। फॉर्मर यानी पूर्व, स्काउट, स्काउट बालचर, हिंदी में इनको बालचर बोलते हैं। एक्साइटेड उत्तेजित, थ्योरी सिद्धांत, सेल्स कोशिकाएँ, रूममेट कमरे का साथी जो कमरे में रहते हैं उस प्रकार से, एक्सप्लेन समझाना, प्रोसीडिंग यानी आगे आगे की तरफ बढ़ाना, प्रोसीड होता है छपाना या छापना या फिर आगे बढ़ाना, बिग लीग बड़ी पारी, होम रन बेसबॉल का जो नियम होता है कि जैसा मैंने बताया था अपने क्रिकेट में होते हैं चौके छक्के, उसी तरीके से स्ट्रिंग यानी लड़ी, अचीवमेंट, इसमें मैं लड़ी लिख देती हूँ, स्ट्रिंग लड़ी, अचीवमेंट उपलब्धि, बटरफ्लाइज तितलियाँ, जर्नल पत्रिका, किंडरगार्टन बचपन का स्कूल, उसको हम क्या बोलते हैं किंडरगार्टन, बिगनिंग शुरुआत, डिटर्मिनेशन दृढ़ निश्चय, फॉसिल्स कंकाल या फिर ज़मीन में गड़े हुए जो वो होते हैं उनको फॉसिल्स बोलते हैं, ईगर उत्सुक या आतुर, एस्ट्रोनॉमर खगोलविद, गेजिंग ध्यान से देखना, ड्राइविंग क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा उत्सुकता अत्यधिक ईगर उत्सुक या आतुर, एस्ट्रोनॉमर खगोलविद, गेजिंग ध्यान से देखना, ड्राइविंग क्यूरियोसिटी अत्यधिक उत्सुकता, एनकरेज्ड प्रोत्साहित करना, ट्रिप यात्रा, टेलीस्कोप दूरबीन, माइक्रोस्कोप सूक्ष्मदर्शी, इक्विपमेंट औजार या सामान, कंपेनियन साथी, स्पेंट बिताना, लर्निंग सीखना, किड बच्चा, स्पेसीज प्रजाति, प्रोबेबली लगभग, मोनार्क जो तितली होती है उसका एक प्रकार होता है मोनार्क, और माइग्रेट का मतलब होता है जाना, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। वीडियो कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, किसी भी क्वेरी के लिए कमेंट करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much, have a nice day.